हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आप सभी का आपके अपने YouTube channel sociology with Sangeeta में मैं SANGEETA स्वागत करती हूं। और इस चैनल के माध्यम से हम लोग SOCIOLOGY के कॉम्पिटिटिव एग्जाम के प्रिपरेशन करते हैं। आपको इस चैनल में डेली दो क्लासेस मिलती हैं, जिसमें कि मॉर्निंग के क्लास में हम लोग कवर कर रहे हैं झारखंड सहायक आचार्य और बिहार पीजीटी के SOCIOLOGY के सिलेबस को। आपको आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग जो है वो टॉपिक कवर करवाया जा रहा है। और अभी जो मॉर्निंग का क्लास है इसमें हम लोग 2100+ क्वेश्चंस को वन लाइनर फॉर्म में देख रहे हैं। और रात के 8 बजे हम लोग कवर कर रहे हैं jharkhand lady supervisor के सिलेबस को, जिसमें कि आपका टॉपिक वाइज जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके क्वेश्चन को कवर कर रहे हैं। और साथ ही साथ वैसे स्टूडेंट्स जो Paid Group से जुड़ना चाहते हैं, SOCIOLOGY का नोट्स एग्जाम के सिलेबस के अकॉर्डिंग परचेस करना चाहते हैं, तो उसका जो प्रोसेस है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, या फिर जो कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है आप उसमें कॉन्टैक्ट करके नोट्स को परचेस कर सकते हैं। मैं अपने Paid Group के स्टूडेंट के लिए टेलीग्राम में फ्री टेस्ट का अरेंज भी करती हूँ, तो अगर आप नोट्स परचेज करते हैं तो वहाँ पे टेलीग्राम में आप फ्री में टेस्ट भी दे सकिएगा। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग 701 क्वेश्चन से लेकर 800 तक के क्वेश्चंस को कवर करेंगे। क्लास अगर आपको हेल्पफुल लग रही है तो ज़रूर इसे लाइक करें और अगर आपके कोई भी डाउट है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो आज का हमारा क्वेश्चन नंबर 701 है। क्वेश्चन नंबर 701 पूछा जा रहा है कि सहयोग दो या अधिक व्यक्तियों या समूहों द्वारा लक्ष्य प्राप्ति के लिए इस प्रकार साथ-साथ कार्य करने को व्यक्त करता है, जहां एक व्यक्ति या समूह द्वारा लक्ष्य प्राप्ति दूसरों के लक्ष्य प्राप्ति को सहायक हो। तो ये जो कथन ये लुंडबर्ग एवं अन्य का है, क्योंकि आपको कथन से भी रिलेटेड क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट है कि जन्म मरण के आंकड़े में किन तथ्यों को सम्मिलित किया जाता है। तो जन्म मरण का जब आंकड़ा तैयार किया जाता है तो इसमें जन्म दर, मृत्यु दर, स्वास्थ्य और औसत आयु को एक डाटा के रूप में कलेक्ट किया जाता है। नेक्स्ट है टायलर के अनुसार कौन सा परिवार का परिवार जो है वो बाद में विकसित हुआ है, तो वो पितृवंशीय परिवार हो जाएगा। नेक्स्ट है कि सामाजिक संगठन की दृष्टि से संयुक्त परिवार किस प्रकार की संस्था है, तो जो संयुक्त परिवार है यह कल्याणकारी संस्था है। नेक्स्ट है कि मुता विवाह का प्रचलन किसमें है, तो मुता विवाह का जो प्रचलन है वो शिया मुसलमानों में है। नेक्स्ट है कि किस समाज में पैतृकता का निर्धारण रस द्वारा किया जाता है, तो वो टोडा जनजाति हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 707 पूछा जा रहा है कि किस प्राचीन हिंदू दर्शन के रचयिता पतंजलि हैं, तो पचन, पतंजलि के रचयिता कौन है, योग सूत्र। नेक्स्ट है कि प्रोफेसर कोठारी ने किन जातियों की राजनीति को खाईबंद की राजनीति कहा है, तो खाईबंद की जो राजनीति है कोठारी ने जो आपका उच्च वर्ण के लोग हो गए जैसे क्षत्रिय, ब्राह्मण, कायस्थ जैसी जातियों की जो राजनीति है उसको बोला गया है। नेक्स्ट है कि किस जनजाति में स्थानांतरित खेती का प्रचलन है, तो स्थानांतरित खेती का जो प्रचलन है वो माड़िया, बेगा और नागा जनजाति में मिलता है।
क्वेश्चन नंबर 710, किस समान में स्पष्ट तौर पर राजनीतिक संस्थाएं, मतलब किस समाज में, ठीक है, क्योंकि कुछ कुछ जो है वो मिसप्रिंट रहता है बुक में, तो किस समाज में स्पष्ट तौर पर राजनीतिक संस्थाएं मिलती हैं? तो जू, बा मंगोवत और बा नयान कोले की जो समाज है उसमें। नेक्स्ट है, राज्य को राज्य को राष्ट्र से कौन भिन्न करता है? तो कौन भिन्न करता है? संप्रभुता। नेक्स्ट है कि आधुनिकीकरण से तात्पर्य है। आधुनिकीकरण का मतलब क्या हो गया कि विद्यमान आवश्यकताओं एवं जीवन शैलियों के संदर्भ में अनुकूलन की प्रक्रिया। नेक्स्ट है कि समाजशास्त्र के क्षेत्र में मानव परिस्थिति के अध्ययन की शुरुआत का श्रेय किसको जाता है? मानव परिस्थिति का अध्ययन की शुरुआत कौन कर रहे हैं? वर्जेस पार्क और मैकेंजी। नेक्स्ट है, भौतिक एवं सांस्कृतिक क्रियाकलापों के समरूपता वाले भौगोलिक भाग को क्या कहते हैं? तो उसको समरूपता मतलब एक ही जगह पे एक समान जैसा है तो वो क्षेत्र कहलाएगा। नेक्स्ट है कि एस सी रॉय ने भारत के एक जनजाति में बाबा पोती के विवाह, बाबा मतलब दादा, ठीक है, दादा पोती का विवाह कहाँ का जिक्र किया है कि दादा और पोती में विवाह होता है, तो वो उरांव जनजाति में है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के छठे भाग के किस अनुच्छेद के अनुसार मध्य प्रदेश, बिहार, उड़ीसा में जनजाति कल्याण कार्यों के लिए विशेष मंत्रालय बनाने की व्यवस्था की गई है? तो अनुच्छेद 164 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसने सामाजिक परिवर्तनीयता के लिए योगदान नहीं दिया है? ठीक है, तो रूढ़िवाद और जो अंधविश्वास है इससे समाज के अंतर्गत आपको परिवर्तन देखने को नहीं मिलेगा। नेक्स्ट है, Races and culture of India के लेखक कौन है? तो डी एन मजुमदार है races and culture of India के लेखक। आप किसे भारतीय संस्कृति का भारतीय संस्कृति का आधार मानते हैं? तो भारतीय जो संस्कृति है वो आध्यात्मवाद से जुड़ा हुआ है। नेक्स्ट है कि समाज का विकास महिलाओं से हुआ है, इस धारणा को सबसे पहले किसने कहा है? तो बेचोफेन ने कहा है महिलाओं से हुआ है। नेक्स्ट है कि वे राजनीतिक समूह जिनका उद्देश्य सत्ता प्राप्त होता है उसे क्या कहते हैं? उसे सत्ता का बात आ रहा है यानी राजनीतिक दल हो जाएगा। गांधीवादी राज्य का सच्चा अधिकार क्या है? तो सहयोग। नेक्स्ट है कि राज्य की विकासवादी व्याख्या के समर्थक कौन नहीं है? तो दुर्खिम। नेक्स्ट है कि किसके अनुसार जजमानी प्रथा वस्तुओं के सेवाओं के लिए विनिमय है? तो प्रथा के अनुसार। नेक्स्ट है कि जब एक दंपति को माता एवं पिता से ही किसी एक के पास रहने की छूट होती है तो ऐसे निवास को क्या कहा जाता है? द्विस्थानीय निवास कहा जाता है। नेक्स्ट है कि महाद्वीपों में सबसे अधिक जनसंख्या का घनत्व किसमें है? तो एशिया महाद्वीप में। नेक्स्ट है कि जो प्रक्रिया समाज के सदस्यों को एकता के सूत्र में बांधती है उसे क्या कहा जाता है? तो एकता के सूत्र में बांधती एकीकरण। नेक्स्ट है कि संघर्ष से एकीकरण की ओर बढ़ने का प्रथम चरण क्या है? तो प्रतिस्पर्धा।
नेक्स्ट है कि सामाजिक विघटन का सामाजिकरण कारण कौन नहीं है? नगरीकरण। नेक्स्ट है कि सामाजिक सांस्कृतिक मूल्यों की श्रेणी के अंतर्गत आते हैं तो सुंदरता, अच्छाई एवं सत्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सामाजिक संरचना के साथ किसका घनिष्ठ संबंध है? तो सामाजिक व्यवस्था का। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पारस्परिक प्रत्युत्तर या आदान प्रदान का भाव समाज की मुख्य विशेषता है, किसमें पारस्परिक आदान प्रदान का भाव रहता है? तो खेल के मैदानों में क्या होता है कि जाते हुए जो टीम के खिलाड़ी होते हैं उसमें सामाजिक पारस्परिक प्रत्युत्तर का भाव रहता है। नेक्स्ट है कि छुओ और जाओ का सिद्धांत किस समूह की विशेषता है? तो द्वितीयक समूह की, क्योंकि इसमें पारस्परिक आपसी संबंध नहीं जुड़े हुए रहते हैं। क्वेश्चन नंबर 734 पूछा जा रहा है कि व्यक्तिगत गुणों व योग्यताओं के द्वारा प्राप्त स्थिति को क्या कहा जाता है? तो अर्जित परिस्थिति। नेक्स्ट है कि नार्डिक प्रजाति के लोग कहाँ कहाँ फैले हुए हैं? तो जर्मनी में, स्वीडन में, बाल्टिक प्रदेश में, कश्मीर में, पंजाब में और राजस्थान में। नेक्स्ट है कि कादर और पुलियन किस प्रजाति के लोग हैं? तो निग्रेटो। नेक्स्ट है 737 नंबर की नैतिक निष्पक्षता पर किस समाजशास्त्री ने विशेष जोर दिया है? तो मैक्स वेबर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इटली के किस विचारक ने प्रकार्यात्मक विचारधारा में योगदान दिया है? तो विल्फ्रेडो पेरेटो ने। नेक्स्ट है the a natural science of sociology 1957 किसने लिखी है? तो ए आर रेडक्लिफ ब्राउन ने। कॉम्ट ने समाजशास्त्र से पूर्व इसका नाम क्या रखा था? सोशल फिजिक्स रखा था, जिसको फिर बाद में चेंज करके उन्होंने समाजशास्त्र इसका नाम रखा। नेक्स्ट है कि किसने सामाजिक नमनीयता को नष्ट कर दिया है? तो जातिवाद ने। स्वतंत्र भारत के ग्रामीण समुदायों की उन्नति में सर्वाधिक योगदान किस कारक ने किया है? तो ग्रामों के सर्वांगीण विकास के लिए पंचवर्षीय जो योजनाएं हैं वो। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि social background of Indian nationalism नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो ए आर देसाई। नेक्स्ट है कि सामाजिक परिवर्तन के बाह्य स्रोत कौन कौन से होते हैं? तो भौतिक पर्यावरण इसके बाह्य स्रोत होते हैं। क्वेश्चन नंबर 745 पूछा जा रहा है कि संविधान कौन सा अनुच्छेद अनुसूचित जाति और जनजातियों के लिए लोकसभा, विधानसभा, ग्राम पंचायत और स्थानीय निकायों में स्थान सुरक्षित करने पर जोर देता है? तो आपका अनुच्छेद 334, 330 और 332, ठीक है, 334 लोकसभा, 330 विधानसभा और ग्राम पंचायत में हो गया 332। नेक्स्ट है कि प्रौद्योगिकी को सामाजिक परिवर्तन का कारक मानने वाले विद्वान कौन है? तो आर वन हो जाएंगे। मंडल कमीशन ने पिछड़े वर्गों का आरक्षण किस आधार पर किया है? तो जाति के आधार पर किया है।
क्वेश्चन नंबर 748 है कि जंगलों में रहकर जीवन यापन करने वाली प्रजाति को किस नाम से पुकारा जाता है? तो बुशमैन। नेक्स्ट है, गांव में लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण किसके द्वारा लागू किया गया है? तो पंचायती राज व्यवस्था का, क्योंकि उनका ये एक मेन मोटिव था कि जो लोकतंत्र की व्यवस्था है, मतलब समाज में जो राजनीति वो विकेंद्रीकरण हो, मतलब छोटे स्तर से ही शासन किया जा सके। नेक्स्ट है कि नगर नियोजन के क्षेत्र में गार्डन सिटी योजना किस विद्वान की देन है? तो एवेंजर हावर्ड की। नेक्स्ट है कि किसने शिक्षा व्यवस्था को मूल्य और प्रतिमान का संप्रेषण माना है? तो दुर्खिम। आदिम समाजों में दंड के कौन-कौन से तरीके प्रचलित हैं? तो मृत्युदंड, जुर्माना और क्षतिपूर्ति आदिम समाजों की देन थी। नेक्स्ट है कि जिन बाजारों में सोना चांदी जैसे बहुमूल्य वस्तुओं का लेन देन होता है उसे क्या कहा जाता है? तो उसको सराफ बाजार कहा जाता है। द्विज कौन है? तो जिस व्यक्ति ने विद्यार्थी के रूप में जीवन प्रारंभ किया है और पाठ्यक्रम के अनुसार अध्ययन कर चुका है उसको द्विज बोला जा रहा है। किसमें वेदों की निंदा प्रखर रूप से की गई है? तो चर्वाक दर्शन में वेदों की निंदा की गई है। नेक्स्ट है कि धर्म में आत्मसमर्पण निहित है जबकि जादू में दृढ़ अल्प संकल्प व नियंत्रण, यह कथन किसका है? तो गोल्डन वाइजर का। नेक्स्ट है कि जब किसी व्यक्ति का वंश निर्धारण माता और पिता दोनों पक्षों से होता है तो उसको क्या कहा जाता है? द्विपक्षीय वंशानुक्रम बोला जाता है। नेक्स्ट है कि वो प्रथा जिसके अनुसार एक पुरुष अपनी पहली पत्नी के जीवित रहने पर भी अन्य स्त्रियों से विवाह कर सकता है तो वो क्या कहलाएगा? बहुपत्नी विवाह कहलाएगा। नेक्स्ट है कि भारतीय तलाक अधिनियम 1869 से संबंध पुस्तक कौन सा है? तो कन्वर्ट्स विवाह विच्छेद अधिनियम 1866। नेक्स्ट है कि समाजशास्त्र महत्व कौन सा परिवार नहीं है? तो समाजशास्त्र महत्व में चिकित्सा नहीं है। नेक्स्ट है कि किस प्रकार का परिवार विश्व के सभी समाजों में पाया जाता है? तो नाभिकीय या एकाकी परिवार जो है न्यूक्लियर फैमिली, वो सभी समाजों में देखने को मिलता है। क्वेश्चन नंबर 762 कि भारत में 1991 की जनगणना के अनुसार सबसे कम वृद्धि दर किसमें थी? तो ईसाई जनजाति में, सॉरी ईसाई जो धर्म के लोग हैं उसमें। नेक्स्ट है कि 763 क्वेश्चन, सांस्कृतिक प्रतिक्रिया क्या है? तो यह दो संस्कृतियों के बीच घृणा की स्थिति को कहा जा रहा है। नेक्स्ट है कि सामाजिक सिद्धांत और गैलीलियन भौतिकी में किसने समानता स्थापित की है? तो हॉब्स ने। क्वेश्चन नंबर 765, जॉनसन ने सामाजिक प्रणाली के प्रतिमानों को किन दो श्रेणियों में वर्गीकृत किया है? तो संबंध मूलक प्रतिमान तथा नियमनात्मक प्रतिमान में। रेडक्लिफ ब्राउन के अनुसार सामाजिक संरचना क्या है? तो ये एक निरंतरता है, इस गतिशील निरंतरता है। अगस्ट कॉम्ट ने तीन स्तरीय सिद्धांत दिया था, ठीक है, जिस आधार पर उन्होंने समाज का विकास हुआ है ये बात की थी। वो तीन कौन से सिद्धांत थे? धार्मिक, तात्विक और प्रत्यक्षवादी। प्रतिदर्श समूह की धारणा किसने दी थी? प्रतिदर्श समूह हमसन ने।
नेक्स्ट है कि सांस्कृतिक विलंबना का तात्पर्य क्या है? आगमन का सिद्धांत है। तो क्या हो जाएगा कि किसी एक समय में भौतिक और अभौतिक संस्कृति में जो अंतर होता है और जो भौतिक संस्कृति में अधिक तीव्र परिवर्तन के कारण जो अंतर पैदा होता है वो कहलाता है सांस्कृतिक विलंबना, कल्चरल लैग। नेक्स्ट है कि नासिक इंडेक्स किस सूत्र द्वारा प्राप्त किया जाता है? तो नाक की चौड़ाई, नाक की लंबाई इंटू हंड्रेड। नेक्स्ट है कि नियंडरथल मानव पहली बार कहाँ पे आ गया था? तो जिब्राल्टर प्रदेश में। नेक्स्ट है कि राष्ट्र और प्रजाति के अंतर किसने किया है? तो वेल्स पिडिंगटन ने। नेक्स्ट है कि वैज्ञानिक पद्धति की विशेषता कौन सी है? तो अवलोकन, वर्गीकरण और निष्कर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सांस्कृतिक तत्वों के प्रकारों पर किस विद्वान ने विशेष बल दिया है? तो सांस्कृतिक तत्व मेलिनोवस्की। समाजशास्त्र में कौन सी दो विचारधाराएं प्रमुख हैं? तो संघर्षवादी और संतुलनवादी, ये दोनों ही प्रमुख हैं। क्वेश्चन नंबर 776 पूछा जा रहा है कि सामूहिक लाभ के लिए किया जाने वाला जादू को क्या कहा जाएगा? लाभ के लिए किया जा रहा है तो वो सफेद जादू हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किस विद्वान ने अर्थव्यवस्था की प्रकृति को निर्धारित करने में समाज की धार्मिक संहिता को महत्वपूर्ण माना है? तो मैक्स वेबर ने। नेक्स्ट है कि वस्तु विनिमय है तो क्या है? ये सेवा के बदले सेवा, सेवा के बदले वस्तु, वस्तु के बदले वस्तु है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 779, अराजकता के मुख्य सिद्धांत क्या है? तो क्या हो जाएगा कि राज्य एक अनावश्यक दोष है, राज्य अत्याचार का साधन है, राज्य निरंकुशता का प्रतीक है। नेक्स्ट है कि मैकाइवर के अनुसार कौन सा कार्य राज्य कर सकता है? तो राज्य क्या कर सकता है? कानून और व्यवस्था की स्थापना कर सकता है। नेक्स्ट है कि वो कौन सा कारण है जिससे युवा गृहों का पतन हो रहा है? तो सभ्य समाज के संपर्क में आने के कारण जो युवा गृह है उनका पतन हो रहा है। क्वेश्चन नंबर 782 पूछा जा रहा है कि रेगिस्तान में बहुत थोड़े गांव होते हैं और वे भी दूर दूर, ऐसा किस कारण से? तो वहाँ की जो रेतीली भूमि है वर्षा के अभाव के कारण कब उपजाऊ होती है? तो जहाँ पे अधिकतर देखा जाता है कि उपजाऊ थोड़ी सी भूमि मिलती है वहीं पे गाँव की संख्या ज़्यादा होती है। क्वेश्चन नंबर 783 है कि नगरों में आवास की समस्या का प्रमुख कारण क्या है? तो क्या हो जाएगा? नगरीकरण की प्रक्रिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नायर जनजातियों में संयुक्त परिवार को क्या कहा जाता है? तो थाड़वार कहा जाता है। नेक्स्ट है कि औद्योगिक श्रमिक सामान्य तौर पर किस तरह का होता है? तो विशेष तौर पर समर्पित श्रमिक होता है। अस्पृश्यता नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो डॉक्टर कैलाशनाथ शर्मा। आर्कबर्न ने कौन सा सिद्धांत दिया था? तो सांस्कृतिक विलंबना का। मैसूर विश्वविद्यालय में पाठ्यक्रम में समाजशास्त्र को किस वर्ष सम्मिलित किया गया? तो मैसूर विश्वविद्यालय में 1919 में। किसने समाजशास्त्र को समझने के लिए सामाजिक मूल्यों का आधार बनाया था? तो आर के मुखर्जी ने। समाज का विकास महिलाओं से हुआ, इस धारणा को किसने बताया था? तो बेचोफेन ने।
नेक्स्ट है कि समाजशास्त्र के प्रथम प्रोफेसर किसको माना जाता है? तो दुर्खिम को। नेक्स्ट है बुशमैन हॉटेनटॉट कहाँ पाया जाता है? तो अफ्रीका में। नेक्स्ट है धातुओं का सर्वप्रथम उपयोग कब शुरू हुआ था? तो नवपाषाण ताम्र युग में। क्वेश्चन नंबर 794 पूछा जा रहा है कि सामाजिक संपर्कों के अंतिम प्रतिफल को क्या कहते हैं? तो सात्मीकरण कहते हैं। नेक्स्ट है कि कौन सा एक समुदाय का आवश्यक तत्व नहीं है? तो अस्थायित्व। नेक्स्ट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जहाँ कहीं भी जीवन है वहीं पर समाज है, यह कथन किसका है? तो मैकाइवर एवं पेज का। अर्ध प्राथमिक समूह का उदाहरण क्या है? तो स्काउट ग्रुप जो हो जाएगा वो अर्ध प्राथमिक समूह का उदाहरण हो जाएगा। नेक्स्ट है समाज के हित को ध्यान में रखकर जब कोई व्यक्ति आत्महत्या करता है तो उसको क्या कहते हैं? तो उसको परार्थवादी या परमार्थ मूलक आत्महत्या कहा जाता है। जैसे मान लीजिए जो सैनिक होंगे वो इसके अंतर्गत आ जाएंगे, सती प्रथा इसके अंतर्गत आ जाएगा। नेक्स्ट है कि व्यवस्थापन यानी समायोजन की पद्धति कौन नहीं है? तो आर्थिक दंड देना ये कोई व्यवस्थापन की पद्धति नहीं है। और आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 800 कि आर्गवन और निमकॉफ ने जिस प्रकार के सहयोग की चर्चा की है वो कौन सा सहयोग होगा? तो विभेदीकृत सहयोग, सामान्य सहयोग और मित्रवत सहयोग। तो इसी प्रकार से आप लोग चैनल के साथ बने रहिए। मेरे चैनल में बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद।